Hello and welcome friends, Microsoft Access सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो Microsoft Access की है Access में आपको एक खास चीज सिखाँगा, जैसे अब लिए अगर आपको RD calculation जैसे RD किसी ने खोल दिया बैंक में या पोस्ट आफिस में या आपके किसी संस्था में तो उस पर ब्याज calculate करने के लिए एक छोटा सा software बनाना सिखाँगा कैसे बनेगा ये आईए दिखते हैं सबसे तो ये access open कर लिएगा, access open करते ही ऐसा scenario आएगा हम यहां से क्या करेंगे, blank database चूज करेंगी क्योंकि हमको खुछ से ये database डिजाइन करना है तो ये blank database ले लिए आप देखिए इसकी extension आपको दिखी रही है इसमें unique value ही fill हो सकती है तो यहां account ID कर देता हूँ मैं ठीक है और यहां से मैं data type short text या long text भी रख सकते हैं आप short text रख लेते हैं फिलहाल ठीक है name of customer कर देते है name of customer यह हो गया name of customer और यहां पर यह data short text ही रखेंगे और rd amount लिखेंगे यहां पर rd amount अ-m-o-u-n-t rd amount कर दिया अच्छा rd amount जो है यह number data type में आएगा इसमें आएगा number data type में ठीक है आप लार्ज नंबर भी लेकर आ सकते हो यह Microsoft access 2021 में आपको लार्ज नंबर भी मिल जाता है लेकिन नंबर रखते हैं ठीक है percentage आएगा कि rate क्या रहा इस rate से आप भ्याज दे रहे हैं वह rate आएगा तो यहां पर rate हम डालेंगे और rate कैसे डालना ह जार ध्यान से समझ देजिएगा उसके बाद यह number कर दिएगा और number करने के बाद यहां पर आईएगा न तो यहां पर इसे डबल बना लिजेगा और तरफंत क्या करिएगा कि परसेंट रहेगा तो आपको पता है number Double रखना ठीक है अब इतना काम हो गया हमें number know of period भी लेना है यानि NPER जिसे आप कहते हैं number of period वो लेना है तो number of period एक रहेगा, दो रहेगा, तीन रहेगा, तो कितने दिनों के लिए रेकरिंग deposit किया गया है वो चीज यहां पर आएगी यहां पर number कर देते हैं number करने से हमारा काम हो जाएगा, लेकिन चुकि कभी कभी डेड़ साल में भी पैसे निकाल लिये जाते हैं तो उसके लिए यहां पर इसे double बनाना ज़रूरी, तो point में लिखें इसी लिए double बनाना ज़रूरी और कितना, अच्छा, rd amount थो आपने देई दिया है, यहां पर rd amount दे दिया है, कितने रुपय की rd खोली है, वो तो हमने देई दिया है, rate हमने देई दिया है, और number of period हमने देई दिया, ठीक है, अब यहां पर maturity देते हैं, maturity amount, am, o, u, and t, यह हो गया maturity amount, ठीक है न, यहां पर date भी ले के आ सकते हैं आप कि किस date पई क्ढ़ा था ये date भी अप लेके के आसकते हैं धी लेक्षांत है यहाँ ते मैं क्या करता हूं मैं Bनाऊंट को मैं भूण ते लोग कैलकुलेटर के करेंगे ख़िक है और यहाँ पर क्धा स्तमाल करके यहां maturity amount कैसे calculate करना है जैसे maturity amount हो गया यह और यहाँ पर देंगे हम fb formula लगाएंगे तो देखे यह fb formula आ गया bracket open हो गया है सबसे पहले हमें rate लेना है तो देखे न यहाँ पर rate के लिए हमने क्या लिखा रेट ही तो लिखा है तो यहाँ पर rate लिख देंगे और rate लिख करके 12 से divide करें ठीक है अब क्या करना है 12 से divide करने के बाद हमें यहाँ पर दूसरी चीज़ लेनी है तो यहाँ पर क्या करना है आपको comma लगाना है और comma लगा करके number of period यहाँ पर लिखना है जैसे लिखा है आपने NPR वैसे ही लिख जेजेगा क्योंकि field name वही दिया है आप जो भी field name देंग हम प्रिस्के हम प्रेस्क करें आर फिर डी और फिर अमांट लिख देंगे जैसे लिखा गया वैसे ही आ旅ब देना है तो जैसे लिखागल वैसे मैंने लिख कई अब और यहां पर एक कौमा देना है और यहां पर इसके लिए जी जी न हमारा इसे हम एक हम रूप दे सके DRSWALKER का, तो करना क्या होगा? यहांपर account ID ढलते हैं, जिसे 1ड लोगी, अच्छा, account ID, रपीट नहीं ही होगा? यह तあの अजलिए, जिसे 1ड लोगी, अज़ से ते ँन्तम गाता होगी हा यहांपे, देख सकते हैं ना? number of period एक साल के लिए इन्होंने ये खाटा खुला है या फिर मालिच ये ये न्योर्पए जमा किया यहाँ पर यहाँ पर जो आ रहा है यहाँ पर देखी इस तरीके से यह आ रहा है देख सकते हैं यह माइनस रखना यह देखी यहाँ पर क्या करना है FB जो है यह माइनस रखना है क्योंकि बैंक की यह पैसा रेटर्न करेगा तो बैंक की responsibility बनेगी तो यहाँ पी यह माइनस रख लिजेगा और यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यह formula हमने apply कर दिया और यहाँ यहाँ पर देखे यह जो है ना फुल मिलाकर के देड़ साल में कितने रुपए जमा होंगे पाट-पास्टो रुपए महीने जमा होते हैं तो देड़ साल में जमा होंगे नो हजागा तो यह इस तरीके से यह बन जाएगा आप देखे यह करके आगे बढ़िएगा अँगा इस तरीके से कर देगा घाय करनी तो यह इस रखिएगा जब भी रखिये गा तो ल कर देगा थिके ना अब इसमें दिएवा हैaterial तो डुष्ट है और समॉडल नहों है तो बस यहां से जाकर के वियू पे क्लिक की जगा तो यह आपका software बन करके ready है ठीक है अब account ID यह है अगर आप account ID अलग डालना चाहते हैं तो यहां पर डाल सकते हैं ठीक है अब इसको मैं save करता हूँ अब देखिए यहां पर account ID अलग डालता हूँ जैसे माल जी यह account ID हो गई इसमाल यह 7% के हिसाब से calculate करना हो ठीक है तो 7% के हिसाब से calculate करना रहेगा तब यह ऐसे calculate हो जाएगा ठीक है ना पर दूसरा भी अपडेट नहीं दिखा रहा है तो हम क्या करेंगे इसको करेंगे या यहां से तो आपडेट पाएंगे यह लिख देख रहे हैं दोनों अपडेट हो गया ठीक है तो कुछ इस तरीके से यह डवलप कर सकते हैं आप उमिद करता हूं बाद समझ में आई होगी